दोस्तों, आप जितना बार इस एलईडी किट को चेंज करते हो ये ख़राब हो जाते हैं। आप बार बार इस एलईडी किट को चेंज करते हो और इसमें लगे हुए एक या दो बल्ब फ्यूज हो जाते हैं और ये ख़राब हो जाते हैं और आपका लॉस हो जाते हैं। तो दोस्तों, इस एलईडी किट को चेंज करने से पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि ये फ्यूज क्यों होता है। जब तक इसके कारण आप नहीं जानोगे और उस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करोगे तब तक तो ये फ्यूज होते जाएगा। दोस्तों, मान लीजिए आपको बुखार है और आपने बुखार का दवाई कोई पैरासीटामोल ले लिया तो बुखार तो चला जाएगा दोस्तों, लेकिन जड़ से बीमार ख़त्म नहीं होगा। इसके लिए आपको एंटीबायोटिक लेना पड़ता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में ये जो बार बार बल्ब फ्यूज होता है तो इसके जो कारण मैं आपको बताने वाला हूँ और इसे रिपेयर करके आपको दिखाने वाला हूँ। तो आप पूरा वीडियो को देखो, ज़रा सा भी स्किप ना करो, ठीक है। और मेरे चैनल में अगर आप नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबा दीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों, आप देख सकते हो मेरे पास एक न्यू किट रखा हुआ है, लेकिन मैं इसको लगाने वाला नहीं हूँ। पहले इसका जो प्रॉब्लम है, जो जिसके कारण ये फ्यूज होता है, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करूँगा, उसी के बाद मैं इसको लगाऊँगा। तो दोस्तों, इस किट का फ्यूज होने का दो कारण होते हैं। पहला कारण तो है ड्राइवर सर्किट, ठीक है। आप पहले ड्राइवर सर्किट को समझो। ड्राइवर सर्किट के जो आउटपुट है, जो एक रेड वायर और ब्लैक वायर निकालता है, इसमें से 100 वोल्ट निकालना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये किट 100 वोल्ट में चलता है। उससे अगर ज़्यादा हो जाएगा 120, 30, 40, 50 या 200, 300 हो जाएगा तो एक LED Bulb तुरंत फ्यूज हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको इस तरह का प्रॉब्लम हो तो सबसे पहले आपको मल्टीमीटर में इस ड्राइवर सर्किट के आउटपुट वोल्टेज को चेक कर लेना है, ठीक है, डीसी की रेंज में रखकर। चलिए मैं आपको मेजर करके दिखाता हूँ कि इसमें वोल्ट कितना हो रहा है। तो फ्रेंड्स, मैंने मीटर को डीसी 1000 वोल्ट की रेंज में रख दिया। अब मैं आपको वोल्टेज मेजर करके दिखाता हूँ, आप देखिए। आप मीटर की तरफ ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, देखिए एक सौ उनासी वोल्ट मिल रहा है आउटपुट में। ये धीरे धीरे बढ़ने लगेगा। देखिए देखिए ढाई सौ पार हो चुका है। देखिए मुझे लगता है ये 300 भी पार कर देगा। देखिए, देख सकते हो आप 300 पार हो चुका है। तो इतना वोल्ट अगर आउटपुट में मिले तो क्या आपका LED Bulb टिकेगा? ये तो फ्यूज होगा ही। तो सबसे पहले ये वोल्ट क्यों बढ़ रहा है, 300 वोल्ट तक आउटपुट क्यों हो रहा है? तो सबसे पहले हम ड्राइवर सर्किट को रिपेयर करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। इसको हम बाहर निकाल लेंगे और आपको दिखाएंगे कि कौन सा जो कंपोनेंट है जिन जिन ख़राब हो गए हैं, जिनके कारण ये 300 से 350 वोल्ट तक आउटपुट दे रहा है, ठीक है। तो चलिए मैं पहले इसको बाहर निकाल लेता हूँ।
तो दोस्तों अब देख सकते हो मैंने किट को बाहर निकाल लिया हूँ। अब मैं इस किट के अंदर जो लगे हुए कंपोनेंट है, तो किस कंपोनेंट ख़राब के कारण ये जो आउटपुट में साढ़े तीन सौ वोल्ट मिल रहा है, हम आपको दिखाएंगे और इसे चेंज करके बताएंगे कि ये सही हुआ कि नहीं हुआ। तो आप देख सकते हो यहाँ पर तीन कैपेसिटर लगा हुआ है, लेकिन बीच वाला जो कैपेसिटर है जो सीरीज में लगा हुआ है इनपुट लाइन के, इनका नंबर है तीन सौ तिहत्तर के, थ्री हंड्रेड सेवेंटी थ्री के का कैपेसिटर लगा हुआ, लगा हुआ है। इसको मैं चेंज करूँगा। एक मैं दूसरा वाला ले लिया हूँ फ्रेंड्स, दूसरा किट से मैं बाहर निकाल लिया हूँ। आपके पास अगर नहीं है तो आप दूसरा किट से ले सकते हो। देखिए मैंने दूसरा किट से ले लिया हूँ और वो जो ख़राब तीन सौ तिहत्तर के पी एफ है उसको मैं बाहर निकाल दूंगा और इस नए वाले जो कैपेसिटर है इसको मैं लगाऊंगा और आपको दिखाता हूं कि वोल्ट कितना आ रहा है। तो चलिए मैं फटाफट लगा लेता हूं। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स मैंने उस पी एफ को चेंज कर दिया हूँ। अब मैं इसमें पावर देकर मैं वोल्टेज मेजर करके दिखाऊंगा इस ड्राइवर सर्किट के आउटपुट में कि पहले साढ़े तीन सौ वोल्ट आ रहा था, धीरे धीरे बढ़ रहा था वो, तो अब किस, अब वोल्टेज सही हुआ कि नहीं हुआ। तो चलिए आपको दिखाता हूँ वोल्टेज मेजर करके। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पर 82, 83 हो रहा है, ये अब नहीं बढ़ रहा, बिल्कुल सही हो चुका है। अब मैं इसमें किट लगाऊँ फ्रेंड्स। किट लगाने से पहले आपको कुछ दिखाने वाला हूँ, क्योंकि मैंने दूसरा रीज़न भी आपको बताने वाला था। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स इस किट को अच्छे से देख लीजिए, इसका नंबर नोट कर लीजिए। ये किट बिल्कुल भी मत लगाइए, ये किट लगाते ही ख़राब हो जाएगा, तुरंत ख़राब हो जाएगा। डुप्लीकेट किट है फालतू, मैंने डी डी लिख के रखा हूँ इसको, क्योंकि मैंने इसको लगा के देखा हूँ कि ये ख़राब हो जाते हैं। दूसरा वाला किट आप देख सकते हो, इसको आप लगा सकते हो, इसका नंबर भी आप नोट कर सकते हो फ्रेंड्स, और इसको आप यूज कर सकते हो। ये बहुत अच्छा काम करता है, ये छः महीना तक आराम से ये चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं फटाफट किट को लगा लेता हूँ और आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने किट को जोड़ दिया हूँ और इसमें दो किट लगा हुआ है, मैंने तोड़ा नहीं क्योंकि सिर्फ आपको मैं दिखाना है, इसीलिए मैंने जल्दी जल्दी में लगा दिया। और चलिए मैं अब इसमें पावर देता हूँ कि ये किस तरह काम कर रहा है। तो आप देख सकते हो दोस्तों बहुत ही अच्छा काम कर रहा है। तो मेरे वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना और चैनल में नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। Thank you, thank you so much.